नमस्कार, Advika's किचन कॉर्नर में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे पनीर। यहाँ मैंने पनीर के लिए तीन लीटर दूध लिया है। एक बड़ा नींबू लेना है। अगर आपके पास नींबू अवेलेबल नहीं है तो तीन चौथाई चम्मच आप साइट्रिक एसिड भी ले सकते हो। थोड़ा सा नमक लिया है और वन फोर्थ कप पानी लिया है। यहाँ मैंने दूध उबालने के लिए गैस पे रख दिया है और पानी में हम साइट्रिक एसिड ऐड करेंगे। आज मैंने पनीर के लिए साइट्रिक एसिड यूज़ किया है, आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसे भी आप पानी में मिक्स कर करके यूज़ कीजिए। देखिए, दूध गर्म हो चुका है। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने से अपना पनीर सॉफ्ट होता है। देखिए, दूध को उबाल आने लगी है। अब हमने जो साइट्रिक एसिड और पानी मिक्स किया था, वो इसमें डाल देंगे। दूध फटने लगा है। जब तक दूध और पानी अलग ना हो जाए, तब तक हमें गैस पे इसे गर्म करना है। देखिए, यहाँ पे दूध अच्छे से फट चुका है। अब इस प्रकार के हम छन्नी ले लेंगे। इसके ऊपर कॉटन का कपड़ा रखेंगे। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। इसके ऊपर हमें ठंडा पानी डालना है फ्रिज का और इसकी पोटली बना लेनी है। इस तरह से स्टैंड रखना है, उसके ऊपर प्लेट रखनी है और पोटली बना के उसके ऊपर और एक प्लेट ढक देनी है। इसके ऊपर कोई वज़नदार चीज़ रखनी है ताकि पनीर में से पूरा पानी निकल जाए। देखिए, यहाँ मेरा पनीर बन चुका है।
देखिए कितना अच्छा पनीर बन चुका है। अब हम इस पनीर को ठंडे पानी में रख देंगे 10 से 15 मिनट तक। अगर आपको पनीर स्टोर करना है तो आप इसी प्रकार के डिब्बे में पानी डालकर पनीर रख दीजिए। इससे पनीर ख़राब नहीं होगा और पनीर 10 से 15 दिन तक अच्छा रहेगा। देखिए आपको मैं कट करके दिखाती हूँ पनीर किस प्रकार बना है। देखिए कितना अच्छा पनीर बना है। आप भी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए पनीर बनाना। घर का पनीर हमेशा फ्रेश होता है और अच्छा ही होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन क्लिक करना ना भूलें। Thank you.